Hello friends, halla bol family में आपका स्वागत है। और ये है front elevation की तैयारी और मैंने आपके साथ अपनी फ्रंट वॉल का एलिवेशन शेयर किया था और साइड में आपको ये गोलाई में थोड़ी सी जगह छोड़ दी थी, तो उसी में हम इसे तैयार कर रहे हैं। और यहाँ बीच में से नाप कर निशान लगाया गया है और एक सर्कल तैयार किया गया है और इस सर्कल पर इस प्रकार से पाँच रद्दा ईंट लगाकर तकरीबन एक फुट बाउंड्री तैयार की गई है। फिर उसके ऊपर ये देखिए फंटी हैं, कुछ तीन बाय छः की, कुछ तीन बाय सात की, अलग-अलग हैं। और सत्तर रुपए की सौ फंटी एक दिन का किराया है। और इस प्रकार से इन फंटियों को नीचे से ईंट लगाकर रोका गया है और गोलाई में भी ईंटें लगा दी गई हैं और सारे एरिए को फंटी लगाकर कवर कर दिया गया है। और ये देखिए, क्योंकि फंटी से एक सार नहीं होता इसलिए उस पर बिछा दी गई है मिट्टी, और ताकि लेवल निकल कर आ सके। और मिट्टी बिछाने के बाद डाल दी गई है बालू, और बालू को अच्छे से बिछाने के बाद ढाई सूत का यहाँ डाला गया है जाल। ढाई सूत का जाल मिस्त्री लोग छोटे लेंटर का जाल खुद ही बना लेते हैं। तो देखिए सरिया काट कर नाप के अकॉर्डिंग जो भी आपका नाप है, कहीं बड़ा आएगा नाप और कहीं छोटा आएगा, बीच में बड़ा आएगा, साइड में छोटा आएगा, तो अपने साइज के अकॉर्डिंग सरिया काट कर नाप से और जाल को इसी के ऊपर रख कर के इस प्रकार से सरिया लगाकर और फिर तार से जाल को बांध कर जहाँ जहाँ जॉइंट है जाल तैयार कर लिया गया है। और जाल को उठा रखने के लिए बीच बीच में गिट्टी लगा दी गई हैं। और कई बार ये गिट्टी नहीं भी लगाते हैं, तो जैसे गिट्टी नहीं है तो ये सीमेंट की एक एक परात जगह जगह डाल देते हैं और वहाँ से फिर उस जाल को ऊपर उठा देते हैं हाथ से, तो गैप बन जाता है। और फिर जब उस पर मसाला डाला जाता है तो मसाला सरिया के नीचे भी आ जाता है और कुछ सरिया के ऊपर आ जाता है और सरिया सेंटर में आ जाती है। कहने का मतलब ये है कि सरिया सेंटर में आनी चाहिए, सरिया के नीचे भी मसाला आना चाहिए और ऊपर भी मसाला आना चाहिए, तब लेंटर अच्छा पड़ता है। तो यहाँ पड़ा है तीन इंच का लेंटर।
और इस लेंटर पर क्योंकि कोई ख़ास लोड नहीं रहने वाला है तो इसलिए हमने यहाँ जितनी भी कटिंग थी सरिया की वो सब लगा दी है। और रोरी की जगह हमने जो बदरपुर का छनन निकलता है, छाना हुआ बदरपुर का ऊपर का हिस्सा, उससे मसाला तैयार किया है। तो कोई भी मजबूती का इशू नहीं है और बहुत ही मज़बूत और अच्छा लेंटर ये होने वाला है। और अब लेंटर कंप्लीट हो गया तो इसे छोड़ देते हैं पकने के लिए। इसके बाद हमने वॉल पे बराबर वाली वॉल के अकॉर्डिंग डिज़ाइन बनाई है तो उसके लिए सिमेट्री वही रखी है। लंबाई और चौड़ाई, जो लंबाई में जितनी ईंटें हैं उतनी हमने चौड़ाई में ले ली है और उसी सिमेट्री से यहाँ एक डिज़ाइन ईंटों से बाहर निकाल कर बना दी गई है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने अपनी पुरानी डिज़ाइन से सिमेट्री बनाई है और नापतौल इसमें बराबर की गई है। इस डिज़ाइन के कंप्लीट हो जाने के बाद ऊपर डाला गया है एक सिटिंग एरिया के लिए बाहर निकाल करके लेंटर और इस प्रकार से एक और लेंटर इस वॉल पर इस प्रकार। और उसके ऊपर अगेन बराबर वाली डिज़ाइन से सिमेट्री बनाते हुए डिज़ाइन के ऊपर पाँच रद्दे और लगाए गए और पांचवा रद्दा डिज़ाइन के अकॉर्डिंग बाहर निकालता हुआ। और अब देख लेते हैं हमारे front elevation का फाइनल लुक बिफोर कंस्ट्रक्शन। उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.